हेलो दोस्तों, आइए आगे की कहानी सुनते हैं bodyguard पार्ट टू। अर्जुन का दिमाग बहुत तेज था। अर्जुन वो सोच सकता था जो आज की दुनिया में शायद ही कोई सोच सकता है। यहाँ पर मसला सिर्फ़ एक ही था कि अर्जुन को इंसानियत का अर्थ जानना था। इसीलिए वो सिर्फ़ इस विषय पर बात करने लगा था। वीर के पास अर्जुन के इस सवाल का कोई जवाब नहीं था, इसलिए अर्जुन वहाँ से घर लौट कर आ गया। शाम के पाँच बज रहे थे। रोहित जी भी अब तक घर लौट आए थे। रोहित जी घर के बाहर चेयर पर बैठकर अपने पड़ोसी रामलाल जी से बात कर रहे थे। अर्जुन अंदर कमरे से बाहर आया। पापा, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, अर्जुन ने आते हुए कहा। बेटा, बाद में बात करें, अभी हम कुछ ज़रूरी बात कर रहे हैं, रोहित जी ने अर्जुन को देखकर कहा। लेकिन पापा, बात ज़रूरी है। मैंने कहा ना अर्जुन, हम बाद में बात करेंगे, अभी तुम जाओ और खाना बनाने की तैयारी करो। अर्जुन वापस पीछे मुड़कर अंदर चला जाता है। भैया, क्या हुआ? आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? सूर्या ने सीढ़ियों से नीचे आते हुए पूछा। कुछ नहीं, मुझे पापा से ज़रूरी बात करनी है, लेकिन पापा अभी व्यस्त हैं। उन्होंने बोला कि खाना बना लो। अर्जुन ने परेशान होकर कहा। ऐसा भी क्या बात है भैया, जो आप सुबह से इतनी टेंशन में हो? सूर्या ने अर्जुन की बाह पकड़कर पूछा। छोटे, मैं बाद में बताऊंगा, अभी खाना बना लेते हैं। अर्जुन इतना कहकर किचन में चला गया। भैया भैया रुको, मैं भी आता हूँ, सूर्या ने अर्जुन के पीछे किचन में आते हुए कहा। तू यहाँ क्यों आया छोटे, अपने कमरे में जाकर पढ़ाई कर अपनी, अर्जुन ने एक बर्तन उठाते हुए कहा। भैया, मैं भी आपकी हेल्प करता हूँ खाना बनाने में। छोटे, मैंने कहा ना अपने कमरे में जा, मुझे तेरी हेल्प की ज़रूरत नहीं है, अर्जुन थोड़ा सख्त होकर सूर्या से कहा। अर्जुन की बात से सूर्या को तकलीफ हुई। वो अपने कमरे में चला गया और अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। अर्जुन ने एक पतीला लिया और उसमें पानी डालकर थोड़ा नमक डाल दिया। दरअसल अर्जुन की माँ इस दुनिया में नहीं है। अर्जुन जब दस साल का था तब वह एक बड़ी बीमारी की वजह से चल बसी थी। तब से रोहित जी और अर्जुन सूर्या अपनी लाइफ में अकेले रह रहे हैं। तो चलता हूँ रोहित साहब, रामलाल जी ने रोहित जी से कहा। ठीक है रामलाल जी, और मैं सोचूंगा उस बारे में, सोचकर आपको बताऊंगा। रामलाल जी वहाँ से चले जाते हैं। रोहित जी मुस्कुराकर उनको देखते हैं, फिर पलटकर घर के अंदर जाते हैं। वीर का घर।
वीर अपनी बाइक से घर आता है। माँ माँ कहाँ हो आप? वीर ने अपनी माँ को आवाज़ लगाई। अरे मैं आ रही हूँ वीर बेटा, कुसुम जी ने कहा। हे भगवान, ये लड़का भी ना दिन भर बाहर घूमता रहता है, जरा सा भी घर पे पैर नहीं टिकता। घर में इतना काम पड़ा है और ये मजा मस्ती करके आता है। रुको, अभी इसकी खैर लेती हूँ। यही सब बुदबुदाते हुए कुसुम किचन से बाहर आई। कहाँ गया था तू? कुसुम ने वीर से पूछा। माँ, वो मैं, वीर ने कहा। पर कुसुम वीर की बात पूरी होने से पहले ही आगे पूछती है, मैं वो क्या? मैं प्लेग्राउंड में गया था माँ, क्रिकेट मैच देखने। अच्छा, क्रिकेट देखने गए थे, और घर का काम कौन करेगा? माँ, मैं सिर्फ क्रिकेट मैच देखने गया था, किसी जुए के अड्डे पर नहीं गया था जो इतना गुस्सा कर रही हो। और वैसे भी घर के काम करने के लिए आप हो ना माँ, तो आपको मेरी ज़रूरत क्यों पड़ सकती है? वीर ने अपनी बैग सोफे पर रखते हुए कहा। दो दिन बाद तेरे मामा जी आ रहे हैं, इसलिए घर की थोड़ी सफाई करनी है। और वीर, मुझे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई हमारा घर गंदा देखे और मुंह पर बोलकर चले जाए। माँ, इतनी सी बात के लिए आप अपने बेटे को डांट रही हो। डांटू नहीं तो और क्या करूं? जब देखो तब आवारा गर्दी करते रहते हो, यहाँ घूमना वहाँ घूमना बस। आप होती कौन हो मुझे बाहर घूमने से रोकने वाली, बोलो? वीर ने माँ से पूछा। जैसे ही वीर ने यह बात बोली तो कुसुम जी को जैसे धक्का लग जाता है। वीर को अब गुस्सा आ गया था। उसने अपनी माँ से इस तरह की बात की तो मानो अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ। उन्हें लगा कि शायद उन्होंने ठीक से नहीं सुना। क्या कहा वीर, फिर से कहना तो? मैंने यह कहा, आप होती कौन है मुझे बाहर जाने से रोकने वाली? जब भी मैं घर से बाहर कहीं चला जाता हूँ, आप हर बार बीच में टोकती हो। जब देखो तब घर के काम काम काम। वीर यह करो वो करो, यह ला कर दो, हद है यार। माँ, कभी तो मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दिया करो। वीर इतना बोलकर घर से बाहर चला जाता है। कुसुम जी जो अब तक वीर की बातें सुन रही थी, उनको बहुत दुख हो रहा था। उन्हें यह बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि उनका बेटा वीर उन्हें ऐसी दिल तोड़ के बात कहेगा। कुसुम रोने लगी। वो किचन में चली गई। अभी शाम के साढ़े छः बजे थे। एक औरत हाथ में दिया लेकर कुसुम के घर आई। कुसुम भाभी, औरत ने आवाज़ लगाते हुए कहा। कुसुम ने अपने आंसू पोंछे और फिर किचन से बाहर आई। हाँ निर्मला, बोलो, क्या बात है? भाभी, आप संध्या आरती के लिए नहीं चलेंगी? निर्मला ने सिर पर अपना पल्लू रखते हुए पूछा। चलूंगी ना, रुको, मैं बस अभी आई।
पाँच मिनट बाद कुसुम अपने हाथों में दिया लेकर बाहर आई और फिर दोनों ही मंदिर चली गईं। वीर अपनी माँ से गुस्सा होकर पार्क में चला गया था। इधर कुसुम को दुख हो रहा था, लेकिन इस वक्त वो चुप थी। इधर अर्जुन के घर पर अर्जुन ने खाना बना लिया था। सात बज चुके थे। रोहित जी टीवी पर न्यूज़ देख रहे थे। अर्जुन ने खाना लेकर डाइनिंग टेबल पर रखा। पापा, खाना रेडी है। हाँ अर्जुन, सूर्या कहाँ है? वो अपने कमरे में है पापा, मैं अभी उसे बुलाकर लाता हूँ। छोटे, खाना रेडी है, आजा खाते हैं। हाँ भैया, आप जाओ, मैं अभी आया। अर्जुन सूर्या से इतना बोल वापस डाइनिंग टेबल के पास आया और चेयर पर बैठ गया। सामने टीवी पर न्यूज़ चल रही थी। सूर्या भी डाइनिंग टेबल पर आ गया। रोहित जी भी बैठ गए। अर्जुन सबको खाना परोसने लग गया। तभी टीवी पर एक न्यूज़ चली। मुंबई के फ़िल्म सिटी की एक कॉलोनी में चौदह वर्षीय लड़की का हुआ खून। अर्जुन के हाथ से खाना परोसते हुए रुक गए। अर्जुन के हाथ खाना परोसते हुए रुक गए। अर्जुन ने टीवी की ओर देखा। टीवी पर न्यूज़ में एक छोटी सी चौदह वर्षीय लड़की की लाश थी। मुंबई और बाहर सिटी के कुछ रिपोर्टर इस घटना को कवर कर रहे थे। उस घटना स्थल पर कुछ पुलिस वाले भी मौजूद थे, जो भीड़ को दूर करने की कोशिश कर रही थी। अर्जुन ने जब यह न्यूज़ टीवी पर देखी तो उसके होश ही उड़ गए। उसके हाथ से चम्मच नीचे गिर गया। क्या हुआ अर्जुन बेटा? कुछ नहीं पापा, वो ऐसे ही छूट गया, मेरा ध्यान नहीं रहा। फ़िल्म सिटी कॉलोनी में चौदह वर्षीय लड़की का खून हुआ था, जिसके चलते काफ़ी पुलिस वाले हर वह प्रयास कर रहे थे। सभी पुलिसकर्मी और अधिकारी घटनास्थल के आसपास के एरिया को चार्ज करने लगे। कुछ पुलिस वाले उस लड़की के परिवार से भी बातें कर रहे थे, जो बहुत दुखी थे अपनी बेटी के जाने से। एक इंस्पेक्टर मृतक लड़की के पिता से पूछता है, देखिए, हम जानते हैं कि यह समय आपके लिए अभी सही नहीं है, लेकिन क्या करें, हमारी ड्यूटी है तो हमें पूछताछ तो करनी पड़ेगी। क्या आप हमें बता सकते हैं कि जब आपकी बेटी का खून हुआ तब आप उस वक्त कहाँ थे? उनकी साइड में एक हवलदार एक रजिस्टर लिए खड़ा था, जो कि स्टेटमेंट और प्रूफ नोट कर रहा था। मृतक लड़की के पिताजी ने सब कुछ बताया। पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी कि एक 19 साल का लड़का उसे भीड़ को चीरते हुए आगे आया और क्राइम सीन को देखने लगा। यह लड़का कोई और नहीं बल्कि अर्जुन था। अर्जुन वहीं खड़े होकर उस चौदह वर्षीय लड़की की लाश देख रहा था। उसके शरीर पर खून ही खून फैला हुआ था। लड़की के पेट पर चाकू के वार के निशान साफ़ नज़र आ रहे थे, जो अर्जुन की ओर बाकी लोगों की तरह रूह तक हिला दे रही थी। अर्जुन की मुठिया कस गई और उसने खुद से लड़की की लाश को देखा।
अर्जुन वहाँ खड़े सब लोगों की तरफ़ देख रहा था। कुछ लोग पुलिस को इस घटना के बारे में बता रहे थे तो वहीं कुछ लोग मृतक लड़की की फ़ोटो भी खींच रहे थे। अर्जुन वहीं से वापस मुड़ा और घर के लिए निकलने लगा। अर्जुन को बहुत गुस्सा आ रहा था, क्योंकि अभी जो उसने देखा वह पर्याप्त था उसकी सोच को बदलने के लिए। एक लड़की का खून हुआ था तो सभी पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन करने आए और टीवी प्रेस रिपोर्टर्स भी न्यूज़ कवर करने आए। यह सब लोग लड़की का नाम, वह क्या करती थी, उसका खून कैसे हुआ, कहाँ रहती थी, इस सब के बारे में बातें कर रहे थे और पूछताछ भी कर रहे थे। लेकिन कोई यह जानने की कोशिश क्यों नहीं कर रहा कि आखिर खून किसने किया? वहाँ खड़ा कोई भी आदमी मृतक लड़की के बाप को संतावना देने की कोशिश नहीं कर रहा था। बस घटनास्थल का फ़ोटो निकालकर, लड़की की फ़ोटो निकालकर ग्रुप में सोशल मीडिया पर अपलोड करते रहे थे और न्यूज़ पर भी दिखा दी। बस इतना कर सकते हैं ये लोग। अर्जुन अपने मन में लोगों के बारे में गुस्से में बोल रहा था। कुछ देर बाद वह अपने घर आया। घर पहुँचते ही उसने अपने पापा को देखा और उनके पास आया। अरे अर्जुन बेटा, कहाँ गए थे? मैं तो हर जगह ढूंढ रहा था तुम्हें। पापा, वह मैं क्राइम सीन देखने चला गया था। अभी न्यूज़ आई थी ना, टीवी पर खून की तो वही देखने गया था। अर्जुन बेटा, ऐसे घटनास्थल पर नहीं जाते। वहाँ पर पुलिस और बाकी लोग इन्वेस्टिगेशन करते हैं बेटा। घटनास्थल की जाँच करते हैं। हमारा वहाँ कोई काम नहीं होता। रोहित जी के मुँह से यह बात सुनकर अर्जुन हैरान रह गया। उसे यह उम्मीद नहीं थी कि उसके पिताजी रोहित जी भी ऐसा बोल सकते हैं। अर्जुन जब उस घटना स्थल पर मौजूद था तो वहाँ खड़े कुछ लोग मृतक लड़की के फ़ोटोज़ निकाल रहे थे तो वहीं कुछ लोग बातें भी कर रहे थे। लेकिन एक भी आदमी की आँखों में उस लड़की के लिए कोई दया या फिर कोई आँसू नहीं थे, सिवाय उसके पिताजी के। क्यों? हेलो एवरीवन तो कैसा लगा आपको इस कहानी का यह भाग? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you for listening.